हेलो फ्रेंट्स वैलकम टो माई चैनल आज हम आपको ये तीन कलर की बुनाई बताने वाले हैं ये देखने में जितनी प्यारी हैं बनाने में भी उतनी असान है तो चलिए बनाना स्टाइट करते हैं मैंने आपको समझाने के लिए इसमें 14 फंदे डाले हैं और ये देखे सबसे पहली लाइन आपने पूरी उल्टी बुननी है फर्स्ट लाइन जो है फर्स्ट रो आप पूरी उल्टी बुन लीजिए देखे फ्रेंट्स मैंने फॉस्ट लाइन पूरी उल्टी बुन ली है देखे अब हम इसमें थोड़ा सा कलर चेंज भी करेंगे और दूसरा दागा लगाएंगे देखे अब हम येलो से तीन फंदे सीधे बुनेंगे देखे तीन फंदे आगए एक और ये दो हम उतार लेंगे फ्रेंट्स फिर देखे एक दो दो, तेन और ये चार, चार फंदे हमने येलो से बुने, फिर देखे एक और ये दो हम उतार लेंगे और लास्ट वाले तीनों फंदे हम येलो से सीधा बुन देंगे इस तरह, देखे हमारी सेकंड रो भी कंप्लीट हो गई है, अब हमारी थर्ड रो है फैंस, देखे ये एक बिना बुने, येलो वाले फंदे, उल्टे बुनेंगे और यह जो white वाले हैं इसे ऐसी उतार लेंगे और yellow वाले फंदे 4 उल्टे बुनेंगे 2, 3 और यह 4 फिर friends इन दो को ऐसी उतारेंगे white को और last के yellow वाले फंदे उल्टे बुनेंगे यह हमारी third row भी complete हो गई है देखे आप fourth row में क्या करेंगे देखे अब हमारी तीन लाइने complete हो गई है अब हम चोथी रो बुनेंगे white से बुनेंगे एक फंदा सीधा और देखे यही वाला फंदा प्रैंट समय इन दो फंदो के पीछे लाना है तो आप ऐसे कीजिए इन दो फंदो को इतार के पहले इस फंदे को इधर ले आई आई एउ और इन दो फंदो को pretty बीच में लख लेए इस तरह देखे ए आपने इससे बुन ना है फिर आपने इसे बुनना है इन दो फंदो को भी और देखिए ये तो फ्रेंट्स हमारा एक आ गया अब हम इसे इधर लेकर आएंगे फ्रेंट्स तो देखें इसे अराम से उतार दीजिए और इसे इधर लेके इसे ऐसे रखेंगे फिर आपने इन दो फंदो को इस पर चढ़ यह फंदा प्रंट्स इधर लेकर आना है वाइट वाला तो आपने क्या करना है इनको अराम से उतारिए दो फंदो को देखे फिर इस तरह से और इसे आगे लिए आए और पिर आपने इसको सीधा बुनना है दोनों येलो भी वाइट से बुन दीजिए इस तरह देखे को इधर लाना है तो बहुत आराम से फंदे उतारिए इस तरह ये तो फ्रंट्स इधर ले लिजिए येलो और ये इधर ले लिजिए इस तरह आप तो फ्रंट्स सारे फंदे आपने वाइट से सीधे ही बुनने हैं इस तरह से हमारे डिजाइन आएगा ये देखे पांचवी लाइन इस तरह बनेगी देखे फ्रंट्स हमारी चार लाइने कम्प्लीट हो गई हैं अब हम पांचवी लाइन पूरी उल्टी बुनेंगे देखे फ्रंट्स हमारी पांच लाइने कम्प्लीट हो गई हैं अब हम चटी लाइन बुनेंगे अब हम थर्ड कलर की सरा उन लगाएंगे फ्रंट्स देखे एक दो तेन फंदे सीधे और ये दो फंदे फ्रंट्स बिना बुने और ये बीच के चार फंदे सीधे अब अपने प्रसंद के कोई सीधे उन ले सकते हैं वह फैंड्स कोई स भी कलर चूस कर सकते हैं देखे four फंदे सीधे 2 फंदे भिना बुने उतारiyorsunवे और तीन फंदे सीधे बुन दीजये लास्ट वाला फंदा उल्टा ही बुनेजे फ्रेंट्स देखें अब हमारी सात्वी लाइन है देखें फ्रेंट्स अब हमारी सात्वी लाइन है एक बिना बुने ये तीन फंदे फिरोजी के उल्टे बुनेंगे ये दो फंदे उतार लेजे ये चार फंदे फिरोजी के ते दो फंदे उतार लेजिए अधि लास्ट के तीनों फंदे उल्टे बुन देजिए आप चाहें तो फ्रेंट्स इस कलर को मल्टी कलर में भी बना सकती हैं मैंने यहां तीन कलर के उन यूज करें हैं आप क्या करेंगे देखें अब हम वाइट वाला लेंगे इस वाइट से बुनेंगे एक सीधा बुनेंगे और देखें वाइट वाले को इधर लेकर आएंगे इन्हें अराम सोतारी इस तरह और इस वाले को आगे रख लीजे और इसे अब सीधा बुन दीजे वाइट से और इ फिर इस वाले फंदी को इन दो फंदों के बीच में लाएंगे, बहुत अराम सोतार ये फ्रेंट्स, इस तरहा लिए और ये वाला इधर लिए जिन इस लाइपे चड़ाईए, इन्हें भी सीधा बुन लेजिए, इस तरहा से फिर इए देखे ये वाले इन दो फंदों के वाइट वाला फंदा इन दो फ्रोजी फंदे से पहले लाना है, होत अराम सोतार ये इस तरहा इस तरहा चड़ाईए और इसको यहां रखके इसे सीधा बुन लीजिए, अब इस वाइट वाले फंदे को इन दो फंदों से पीछे लाना है, बहुत आराम से उतार इए, इस तरहा पहले ये ले लीजिए और इसे धर ले आएज़े, सारे फंदे आपने अब सीधे ही बुनने हैं, अब इसके पीछे के लान प्रेंट्स पूरी उल्ड़ी बुन दीजिए, वाइट कलर के उन से, हमारे डिजाइन तैयार हो चुका है, और अगर आपको ये हमारी तीन कलर की वीडि़, तीन कलर की गुनाई पसंद आए, तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिए, थैंक्स पूर वाचिंग, क्लिए एक फच्ड़ी उन से, तीन कलर के उन से, झाल